कायकल्प ग्लोबल पिछले 20 सालों से सुराइसिस के 7000 से अधिक पेशिंस का इलाज कर चुका है अपने अनुभव से हमने यहां पाया है कि रोगी चाहता है कि उसका सुराइसिस ठीक हो जाए तथा ठीक होकर वापस ना आए सुराइसिस के रोगी जो इलाज लेते थे उससे उन्हें कुछ आराम मिलता था पर मौसम के बद्लाव या सर्दियों के आने पर रोग पुनह लोट आता था सुराइसिस रोगी समय समय पर आयूरवेदिक या अंग्रेजी या हुमियोपेदी या जड़ी पूटी चिकित्सा का प्रयोग करते रहते हैं परन्तों पून तह इलाज नहीं मिलता काया कल्प ग्लोबल पर आयूरवेदिक वर मौडरन डॉक्टर्स की टीम ने अब इस समस्या का हल खोज निया है अब सुराइसिस का उत्तम इलाज कर पाना संभव हो गया है सुराइसिस की तीन स्टेजिस होती है पहले रोग स्किन में रहता है फिर कुछ समय बाद नेल्स में चला जाता है तथा इलाज ना करने पर जोडों में भी चला जाता है सुराइसिस की पाच टाइप्स होते हैं इसमें प्लैक टाइप 85 प्रतिशत लोगों को होता है काया कल्प ग्लोबल में रोग की प्रकार के अनुसार चिकित सा अलग की जाती है काया कल्प ग्लोबल द्वारा डवलाप की गई इंटेग्रेटिट ट्रीट्मेंट हजारों सुराइसिस के रोग्यों के लिए वर्दान सिद्ध हो रही है यदि आप भी इन प्रशनों के उत्तर चाहते हैं सुराइसिस में खान पान का महत्व क्या खाएं क्या ना खाएं क्या ये रोग वंशानुगत है क्या मेरे बच्चों को भी सुराइसिस हो सकता है सुराइसिस के बाद कौन से रोग जैसे टाइरोइट आदी के होने का खत्रा ज्यादा है कितने सालों बाद सुराइसिस जोडों में चली जाती है सुराइसिस में नाखूनों में खटे पढ़ने की क्या महत्वता है क्या आपकी सुराइसिस की दवा लिवर पर दुश प्रभाव डाल रही है बायलोजिकल इंजेक्शन ट्रीटमेंट क्या है वह कितने साल तक रोप को मुक्ट कर सकता है। क्या बालों में सुराइसिस होने से बाल जड़ सकते हैं। मैं बहुत सालों से बहुत इलाज करवा कर ठक चुका हूँ। क्या मुझे भी आराम मिलेगा। तीन ग्राम हल्दी रोज खाना कैसे सुराइसिस को ठीक कर सकता है। यदि आप भी इन प्रश्णों के उत्तर चाहते हैं या आपके हाग पाओं पर कट्स या ब्लीडिंग होती हैं। कोहनी या नीस पर पपड़ी बनती हैं। बालों में डांड्रफ या सुराइसिस हैं या पूरी शरीर पर पपड़ी आती हैं। तो आप आज ही काया कल्प ग्लोबल की चिकित्सा का लाब उठाई और संपर्थ करें www.kayakalpglobal.com कॉंटाक नमबर सुराइसिस पे डॉक्टर शेलेंद्र धवन के और अधिक विडियो देखने के लिए शीगर विजिट करें काया कल्प ग्लोबल यूट्यूब चैनल